नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर आपके अपने YouTube channel Ziva Study पर। तो बात करेंगे हम Rajasthan cooperative bank जो भर्ती आई थी आचार संहिता के कारण अक्टूबर में जो है होल्ड कर दिए थे इसके फॉर्म और अभी भी होल्ड ही चल रहे हैं। तो जो कोऑपरेटिव बैंक है वहाँ पर जो है जयपुर में बात करने से जो इन्फॉर्मेशन आई है वो मैं आपके साथ साझा कर देता हूँ। उससे पहले अगर आप चैनल Ziva Study पर नए हैं तो चैनल Ziva Study को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो देखो, सबसे पहली बात तो जो है 635 पदों पर जो है manager, senior manager, banking assistant वगैरह की भर्ती आई थी, जिसको आचार संहिता के कारण होल्ड कर दिया था। अभी जो कोऑपरेटिव बोर्ड है उसमें पता करने पर पता चला है कि फॉर्म जो है वो उन्होंने बोला कि हम प्रोसेसिंग में चला रखा है उसको और अगले सप्ताह तक जो है फॉर्म स्टार्ट कर देंगे। ठीक है, अब देखो हो सकता है कि अगले पाँच सात दिन में आपको नोटिफिकेशन देखने को मिल जाए, ऐसा उनका कहना है। बाकी मिलता है या नहीं मिलता, ये वापस आचार संहिता में जाती है या नहीं जाती, वो देखने वाली बात रहेगी। लेकिन जो कोऑपरेटिव बोर्ड है उनके जो वहाँ पर जो भी बैठते हैं उनका कहना है कि फॉर्म जो है वो अगले हफ्ता या अगले सप्ताह तक जारी कर दिए जाएंगे और पदों की संख्या भी बढ़ सकती है। ठीक है, पदों की संख्या कुछ बढ़ सकती है, लेकिन फिलहाल जो 635 पद है वो तो फाइनल है। ठीक है, एग्जाम कब तक हो सकता है? अगर मान लो कि अगले सप्ताह तक जो है अगर एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट हो जाते हैं तो आपका एग्जाम जैसे आचार संहिता खत्म होगी, यानी कि मई के लास्ट में, या फिर अगर मई लास्ट में जगह नहीं होगी तो जून के अंदर आपका एग्जाम करवा लिया जाएगा अगर अभी फॉर्म स्टार्ट हो जाते हैं तो। कोऑपरेटिव बैंक जो बोर्ड है, कोऑपरेटिव बोर्ड, उनका कहना है कि इस सप्ताह जो है अगला सप्ताह जो आएगा सोमवार से, उसमें फॉर्म जो है भरने स्टार्ट हो जाएंगे। अब देखने वाली बात यह रहेगी कि क्या फॉर्म स्टार्ट होते हैं या नहीं होते हैं, क्योंकि अगर फॉर्म स्टार्ट नहीं होते हैं तो फिर वापस जो है आचार संहिता में ये भर्ती चली जाएगी, बाकी पदों की संख्या बढ़ेगी। और एक बात और ध्यान रखना, बाई चांस ही अगर आचार संहिता में चली भी जाती है भर्ती तो ये भर्ती जरूर होगी, ऐसा मत सोचना ये भर्ती रद्द हो गई है, भर्ती रद्द नहीं हुई है। 635 पद पर तो मिनिमम होनी है, कुछ पदों की संख्या भी बढ़ सकती है। और अगर अभी इसका नोटिफिकेशन आ जाता है तो मई लास्ट या फिर जून में इसका एग्जाम करवा लिया जाएगा। तो आचार संहिता में अगर अटक जाती है तो अलग बात है कि एक दो महीने और आगे चली जाएगी, वरना जो है इसका एग्जाम आपका मई लास्ट या जून में करवा लिया जाएगा। कोऑपरेटिव बोर्ड का खुद का कहना है कि फॉर्म हम अगले सप्ताह जारी कर देंगे और जो है ये काम प्रोसेसिंग में चल रहा है। ठीक है, तो उम्मीद करते हैं कि जो बोर्ड है वो जारी कर देगा और आप अच्छे से तैयारी करें। और जो पहले से तैयारी करते आ रहे हैं तो उनको छोड़नी नहीं है तैयारी, ये भर्ती रद्द नहीं होगी, ये भर्ती प्रक्रिया पूरी होगी। हो सकता है थोड़ा टाइम लग जाए, लेकिन ये भर्ती प्रक्रिया पूरी होगी। आप बाकी Ziva Study को सब्सक्राइब कर सकते हैं। बाकी इन्फॉर्मेशन के लिए धन्यवाद, बने रहें Ziva Study के साथ। धन्यवाद।